हेलो बच्चा लोग, तो कैसे हैं आप सब लोग? एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल JRM Education Hub पर। तो बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि cbse बोर्ड की डेट शीट रिलीज हो गई है और जो मेन सब्जेक्ट डेट शीट है ना, मेन सब्जेक्ट्स की, वो मैंने भी डेट शीट डाली है अपने यूट्यूब चैनल पर, तो वहाँ जाकर उस वीडियो को जरूर देखिएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और हाँ, जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जितने भी हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन है वो आप तक टाइम टू टाइम पहुँचती रहें। तो बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैंने, या फिर नहीं जानते तो बता देता हूँ कि मैंने अभी जितने भी फिजिक्स के class 12th के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, चाहे फिर वो बोर्ड्स के लिए हो चाहे प्री बोर्ड्स के लिए हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और क्वेश्चंस आपके लिए लास्ट वीडियो में बना दिए हैं चैप्टर 6 तक। आज हम शुरुआत करने वाले हैं चैप्टर 7 से। जी हाँ, तो चैप्टर 6 तक के आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लगभग 20 टू 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आप कवर कर लीजिएगा। मैं बता रहा हूँ, अगर आप ये और लगभग आज भी 25 या 30 क्वेश्चन होने वाले हैं या टॉपिक्स होने वाले हैं जो आपके लिए प्री बोर्ड्स में डायरेक्टली इनसे क्वेश्चंस पूछेगा। मैं बता दूंगा कि किस टॉपिक से न्यूमेरिकल्स आएगा, किसमें आप, किससे आपका थ्योरेटिकल आने वाला है, किससे आपका डेरिवेशन आने वाला है। ठीक है, चलिए तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो शुरुआत करने से पहले सभी वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर कर देना, ताकि जितने भी वीडियोस या मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ या आप तक वीडियो पहुँच रही है मेरी, वो आपके फ्रेंड्स तक, आपके जितना फ्रेंड सर्कल है उन सब तक पहुँच सकें। ठीक है चलो चलिए शुरुआत करते हैं। तो मैं कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चैप्टर 7 से लेकर आया हूँ। चैप्टर 6 तक का जो निचोड़ था, जो डायरेक्टली जिनसे आपके एग्जाम्स में क्या पूछने आने वाले हैं, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जो टॉपिक्स हर बार लगभग लगभग मैंने 10 इयर्स का जो निचोड़ है ना उससे, और बैक ईयर पेपर जितने भी हैं और last year paper, sample paper, इन सबसे निचोड़ निकाल के ये पता लगाया है और ये देखा है। एक एक्सपीरियंस होता है ना, उससे पता चला है। और ऐसा नहीं कि मेरे एक्सपीरियंस, जितने भी मॉडल पेपर वगैरह हैं, 10 इयर्स पेपर वगैरह हैं, उन सब का एक्सपीरियंस ये कहता है कि ये क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड रहते हैं या जो बार बार पूछे जाते हैं, और ये आने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। और लगभग पेपर इनमें से ही आएगा, बहुत कम क्वेश्चंस होंगे जो इनसे बाहर से आएंगे। एक आध दो क्वेश्चन हो सकते हैं जो ना पूछे जाएं, ठीक है, बट मैं बता रहा हूँ ज़्यादा जो पेपर बनेगा ना 85 टू 90% वो इन्हीं क्वेश्चन से आने वाला है। तो इन टॉपिक्स को आप जरूर कवर करके जाइए। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए। तो सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि अगर लास्ट वीडियो अच्छी लगी है तो वो कैसी थी। चलिए शुरुआत करते हैं चैप्टर 7 से। तो चैप्टर का नाम बताते जाएंगे, बस लिखेंगे नहीं। चैप्टर 7 का पहला टॉपिक जो है वो आपका क्या, रेजिस्टेंस और कैपेसिटेंस, और कौन सा, इंडक्टर और कैपेसिटेंस, ठीक है, एलसी और LR, RC, LC, LR and LCR, ठीक है। तो ये चार टॉपिक आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ठीक है, आपको इनमें से क्या पूछा जाएगा, इन सर्किट को आप करके जाइएगा। ठीक है, तो इन सर्किट्स को आप कर लेना। इनसे आपके दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। क्या, एक तो आप न्यूमेरिकल्स कर लेना, इससे न्यूमेरिकल्स इससे पूछा ही पूछा जाता है बच्चा लोग, ठीक है, इन टॉपिक से, और इनका डेरिवेशन जरूर कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा। क्या डेरिवेशन, ठीक है, तो उनका डेरिवेशन जरूर कर लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। देखो एल सी ऑसिलेशन वैसे इंपॉर्टेंट था बट इस बार डिलीट हो गया, तो उसे पढ़ने की जरूरत आपको नहीं है। तो पावर फैक्टर करेंगे हम, क्या करेंगे, क्योंकि आपको बेटा आपका जो सिलेबस है ना बच्चा लोग, वो थोड़ा सा बहुत सा डिडक्ट कर दिया गया है, रिड्यूस कर दिया गया है और डिलीट हो गया है, तो आपको इतना ज़्यादा पढ़ने की जरूरत भी नहीं है। बहुत से टॉपिक्स आपके डायरेक्टली रिमूव कर दिए गए, ठीक है। चलिए तो पावर फैक्टर पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सेकंड टॉपिक। थर्ड टॉपिक जो है वो है ट्रांसफॉर्मर्स, बिल्कुल पढ़ के जाना बच्चा लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका थ्योरेटिकल क्वेश्चन आना ही आना है, इवन इसका न्यूमेरिकल भी बन सकता है आपके लिए। तो ट्रांसफॉर्मर जरूर पढ़ लेना, और ट्रांसफॉर्मर में दोनों तरीके का पढ़ लेना। हो सकता है आपको पूरे थ्योरेटिकल पूछ ले, बड़े नंबर पर पूछ ले, ठीक है, जो लार्ज होते हैं ना, जो पांच नंबर वाले क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, सेक्शन डी वाले, सेक्शन ई वाले क्वेश्चन, उसमें से ट्रांसफॉर्मर क्वेश्चन आ सकता है, तो आप जरूर कर जाइएगा। Step up transformer, step down transformer, ये जरूर पढ़ के जाना। और इवन मैं आपको बता दूं कि स्टेप अप और स्टेप डाउन जो है ना, वो आपके प्रैक्टिकल्स में पूछे जाते हैं, तो प्रैक्टिकल जरूर पढ़ के जाइएगा। प्रैक्टिकल के लिए तो आपके प्रैक्टिकल की भी डेट लगभग आ चुकी है, तो वहां से आप लोग इसे प्रैक्टिकल में भी आप इसे अच्छे तरीके से बना के एक डायग्राम तरीके का बना के ले जा सकते हो। ये आपके एग्जाम के और प्रैक्टिकल दोनों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो प्रैक्टिकल्स में जो एग्जामिनर आते हैं ना, वो भी आपसे इस ट्रांसफार्मर के बारे में बहुत कुछ पूछ लेते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं किसकी। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है रेजोनेंस एंड शार्पनेस, पढ़ के जाइएगा। क्या रेजोनेंस एंड शार्पनेस पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग, ठीक है। सभी को राइटिंग तो समझ में आ रही है, लिखना हो तो लिखते चलो, नहीं तो स्क्रीनशॉट लेते चलना। तो फिफ्थ टॉपिक, तो ये आपके सेवन चैप्टर से चार टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फिफ्थ टॉपिक की बात करते हैं, ठीक है। तो फिफ्थ टॉपिक आपका डिस्प्लेसमेंट करंट, चैप्टर एट से इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है ना बेटा, उससे सिर्फ आपको क्या पढ़ लेना है, डिस्प्लेसमेंट करंट पढ़ना है। सिर्फ क्या पढ़ना है, सिर्फ डिस्प्लेसमेंट करंट पढ़ लेना। देखो ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट करंट पढ़ लेना, और नेचर वाला जो है ना, नेचर ऑफ इलेक्ट्रो क्या कहते हैं, सॉरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वो डिलीट कर दिया गया, तो वो पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको। तो यहाँ से सिर्फ आप पढ़ लेना क्या, डिस्प्लेसमेंट करंट, ठीक है। चलो तो ये आपके लिए सिर्फ डिस्प्लेसमेंट करंट बहुत इंपॉर्टेंट है चैप्टर एट से, ठीक है। आपका नेचर ऑफ ईएम वेव्स जो है ना वो सारी डिलीट हो चुकी हैं, और ईएम वेव्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बारे में भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है उतना, बस डिस्प्लेसमेंट करंट आप थोड़ा पढ़ देना, ठीक है। चैप्टर एट उतना ज्यादा मार्क गेनिंग नहीं है। चैप्टर नाइन की बात करते हैं, रे ऑप्टिक्स एंड ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स की। तो आप जानते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, पहले क्लास इलेवेंथ में भी था, अब वो वहां से डिलीट कर दिया गया है, सिर्फ अब class 12 में बचा हुआ है, तो यहाँ से आप पढ़ लेना, ठीक है। तो इसके जो मेन मेन टॉपिक है वो आपको बताने वाला हूँ। तो पहला क्या, image formation by spherical mirror पढ़ लेना आप, image formation by spherical mirrors, ठीक है, ये पढ़ लेना। नेक्स्ट टॉपिक सेवेंथ जो है वो आपका कौन सा है, image formation by spherical lenses पढ़ लेना, ठीक है, इमेज फॉर्मेशन बाय स्फेरिकल, यहाँ लेंसेज पढ़ लेना, मिरर्स की, मिरर्स का और लेंसेज का दोनों का पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, एट्थ टॉपिक की, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो क्या है आपका power and combination of lenses. बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे न्यूमेरिकल आ जाता है बच्चा आप लोगों का। Power and combination of lenses कि अगर लेंस का कॉम्बिनेशन लगा दिया जाए तो किस तरीके का आपके न्यूमेरिकल्स बन सकते हैं वो आप देख लेना, ठीक है। चलो, तो इससे न्यूमेरिकल आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। नाइन्थ टॉपिक की बात करते हैं, total internal reflection, important important important, very very important है। तो टी आई आर बोलते हैं जैसा कि आप सभी लोग इसे, तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन आप इसे पढ़ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्योरेटिकल आएगा सही से, ठीक है। तो आपको सही से लिखना पड़ेगा और सही तरीके से बताना कि किस तरीके एक्सप्रेस करना है आपको, ठीक है। चलिए टेंथ टॉपिक की बात करते हैं आपके, तो टेंथ टॉपिक जो है बेटा वो आपका कौन सा है, वो आपका रिफ्रैक्शन थ्रू अ प्रिज्म पढ़ लेना कि प्रिज्म के द्वारा कैसी रिफ्रैक्शन होती है, जैसा कि आप टेंथ क्लास में भी इसे पढ़ चुके हो, तो ये इंपॉर्टेंट है, रिफ्रैक्शन थ्रू अ प्रिज्म, ठीक है, ये पढ़ लेना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलो इससे देखो आपको क्या क्या फंस सकता है, रे डायग्राम, इसका किस तरीके से रे डायग्राम बनेगा, ठीक है, इसका डायग्राम सही से बना के देख लेना, ठीक है। तो स्पेक्ट्रम वगैरह जो मैंने बताया था आपको, विबग्योर टाइप का, वो पढ़ लेना, ठीक है। ये टेंथ में भी है तो हो सकता है इस बार ना पूछे, बट ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो बता देते हैं। रे डायग्राम कर लेना, न्यूमेरिकल्स कर लेना, उसका डेरिवेशन भी कर लेना, ठीक है। तो आपको इसका न्यूमेरिकल और डेरिवेशन ही बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग, तो करके जाइएगा, ठीक है, न्यूमेरिकल एंड डेरिवेशन। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, रिफ्लेक्शन थ्रू अ प्रिज्म। तो टेंथ टॉपिक हो चुके हैं आपके। इलेवेंथ टॉपिक की बात करते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो इलेवेंथ टॉपिक जो है आपका, जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट बताने वाला हूं, और वो क्या है आपका बेटा, इसको तो करके ही जाइएगा, ये तो हर साल का क्लियर है। क्या क्या देखो, एक तो माइक्रोस्कोप और एक टेलीस्कोप। या तो माइक्रोस्कोप पूछेगा आपसे, इसका डेरिवेशन सही से करना है कि बना कैसे है, बनाते कैसे हैं, डायग्राम कैसे बनता है, इसकी फॉर्मेशन कैसे होती है, पूरी थ्योरेटिकल, और जो भी आपको थ्योरी दे रखी है कैसे उसका डायग्राम, सब कुछ इंपॉर्टेंट होता है। थ्योरी प्लस डायग्राम दोनों की कर लेना बेटा, थ्योरी प्लस डायग्राम, एंगल वेंगल सब कुछ पढ़ के जाइएगा सही से इसका। या तो माइक्रोस्कोप आएगा या फिर टेलीस्कोप आएगा, लिख के ले लो, लिख के ले लो। आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन है ना वो यहां से एक तो अभी मैंने डायरेक्ट बोल दिया कि इनमें से एक ना एक आना ही आना है। हर साल पूछता है, आप कोई नए बच्चे नहीं हो, हो सकता है दोनों ही पूछ दे और लगा दे कि या तो माइक्रोस्कोप को बनाओ या टेलीस्कोप को बनाओ, दोनों में और लगा के काम कर सकता है वो। लेकिन ये याद रखना दोनों आपको पढ़ के जाना है, जो आप अच्छी तरीके से बना सको वो बनाना। लेकिन हो सकता है एक एक ये चांस है कि हो सकता है अलग, क्या पता माइक्रोस्कोप या, या फिर, या फिर हो सकता है टेलीस्कोप, तो दोनों पढ़ के जाना आप, ठीक है, दोनों ही पढ़ के जाइएगा, दोनों को सही से करोगे तभी आपका क्या हो सकता है, ये 5 नंबर पक्के हैं, ठीक है। तो टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप तो पक्का है कि एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, हर साल पूछता है प्री बोर्ड, इनका फिक्स क्वेश्चन है इसमें से, ठीक है। जैसे कि 10th क्लास में ओम्स लॉ फिक्स है ना, उस तरीके से इनका माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप यहाँ फिक्स है, ठीक है। तो यहां से आप एक क्वेश्चन कर लीजिएगा। तो आपका चैप्टर 9 कहां तक हो गया, माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप तक यहाँ कंप्लीट हो गया। अब बात करते हैं चैप्टर 10 की, वेव ऑप्टिक्स की, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी जानते हैं। तो वेव ऑप्टिक्स से बहुत सी चीजें डिलीट कर दी गई हैं। Incoherent and coherent waves addition पढ़ लेना, क्या क्या पढ़ लेना, इनकोहेरेंट एंड कोहेरेंट वेव्स ये पढ़ लेना एडिशन, ठीक है। दूसरा क्या पढ़ोगे, reflection and refraction of plane waves addition, क्या, refraction, reflection and refraction through a of plane waves addition, ये पढ़ लेना आप, ठीक है। दूसरा ये हो गया। इस चैप-, इस चैप्टर से एक क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है और वो है आपका यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। क्या, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। तो आप पढ़ लेना, वाई डी एस सी पढ़ के जाना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस बार हो सकता है बहुत कुछ इसमें से डिलीट कर दिया गया है, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट्स में से बहुत कुछ डिलीटेड है, बट ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो जरूर पढ़ना। हो सकता है इससे क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पूछ दे। पोलराइजेशन बाय स्कैटरिंग ये डिलीट हो गया आपका, रिजॉल्विंग पावर भी डिलीट हो गया है, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट भी डिलीटेड है, ठीक है। तो आप बस वाई डी एस सी पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है, ये हर बार पूछता है क्वेश्चन। मैंने सुना इस, इस बार थोड़ा सा ये डिलीट है, ठीक है, फिजिक्स के चैप्टर से, बट पूरी तरीके से नहीं है, ठीक है। तो आप इसकी जरूर थोड़ा सा प्रैक्टिस करके जाइएगा। तो incoherent and coherent waves addition पढ़ लेना, reflection and refraction of plane waves addition पढ़ लेना, और 15 आप पढ़ लेना क्या, Y D S C Young's double slit experiment, ठीक है। चलिए चैप्टर 11 की बात करें अगर, तो dual nature of radiation and matter, अगर इसकी बात करें तो इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, तो इसमें से आपके एक तो है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, क्या है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग, पढ़ के जाइएगा। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ लेना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है चैप्टर 11 से। और क्या पढ़ोगे आप इसमें, और पढ़ लेना आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन, पढ़ लेना ये आइंस्टाइन की फोटो इलेक्ट्रिक पढ़ लेना इक्वेशन, ठीक है, आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन पढ़ लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखो डी ब्रोगली जो हाइपोथेसिस थी ना वो इंपॉर्टेंट थी, बट इस बार डिलीटेड है। डेविशन और जर्मन एक्सपेरिमेंट भी इंपॉर्टेंट था, बस बट इस बार डिलीट हो गया। ठीक है, चलो चलिए, तो अगर चैप्टर यहाँ तक हो गया आपका सभी का, इसे रफ कर दें, बताइए जिसका हो गया, इसे नोट डाउन किया है वो नोट डाउन कर बेटा, बेटा नोट डाउन कर लोगे तो अच्छी बात है, फोन आप बार बार खोलते हो ना तो आपका माइंड डिस्टर्ब होता है, माइंड डाइवर्ट हो जाता है इधर से उधर। ठीक है, तो चैप तो चैप्टर कौन सा हो गया आपका, चैप्टर 11 फिनिश हो गया है। अब बात करते हैं चैप्टर 12 एटम्स की। ठीक है, चलिए तो इसे रफ कर देते हैं। तो चैप्टर 12 का पहला टॉपिक है आपका, तो आपका 19 हो चुके हैं, सॉरी 17, अब 18 स्टार्ट करते हैं। तो 18 टॉपिक जो है ना वो है आपका चैप्टर 12 से एटम से, और वो है de Broglie explanation of Bohr's postulate. तो ये पढ़ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा आपके लिए। क्या, de Broglie explanation of Bohr's postulate की जो डी ब्रोगली ने क्या की थी, एक्सप्लेनेशन की थी, वो पढ़ लेना। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चा, चलिए नेक्स्ट बच्चा लोग 18 हो गया, 19 करते हैं। 19 है आपका क्या इंपॉर्टेंट है, Bohr's model of hydrogen atom पढ़ लेना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, Bohr's model of hydrogen atom बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा आपके लिए, ये तो ये तो बहुत बार पूछता है, मोस्टली पूछ ही लेता है हर साल ये। ठीक है, चैप्टर 12 फिनिश। चैप्टर 13 पे आते हैं न्यूक्लियाई पे। तो न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी ये पढ़ लेना, इससे दो चीज़ें आपको पढ़ के जाना। देखिए क्या क्या, एक कौन सा बेटा, न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी, इसके आप दो चीज़ें पढ़ लेना, एक तो न्यूमेरिकल पढ़ लेना इसका और एक डेरिवेशन पढ़ लेना, दोनों इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। ठीक है, इससे दोनों पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट 21 जो आपका रेडियो एक्टिविटी है, क्या है, रेडियो एक्टिविटी है, ये पढ़ लेना आप बच्चा लोग, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। 22 टॉपिक की बात करें तो आपका चैप्टर 14 आ जाता है सेमीकंडक्टर एंड इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इसमें आपका एनपीएन एंड पीएनपी ट्रांजिस्टर पढ़ लेना, दोनों इंपॉर्टेंट है। क्या, एनपीएन एंड पीएनपी ट्रांजिस्टर, ये पढ़ लेना। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं ट्वेंटी थर्ड टॉपिक की। तो ट्वेंटी थर्ड टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट है, junction diode as a rectifier, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा लोग। क्या, junction diode, junction diode as a rectifier, कि जंक्शन डायोड को एज अ रेक्टिफायर हम कैसे यूज करते हैं, कैसा, तो इसका थ्योरी आप पढ़ के जाना, सही से पढ़ लेना इसे, junction diode as a rectifier. Next Zener diode as a voltage regulator, बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना। जीनो डायोड, जीनर डायोड तो लगभग हर साल ही पूछता है। ठीक है, तो Zener diode as a वोल्टेज, ठीक है, वोल्टेज रेगुलेटर, तो इसे पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। Zener diode as a voltage regulator. Next जो है आपका वो है ट्रांजिस्टर एज एन एम्पलीफायर, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या ये चैप्टर जो है ना बहुत मार्किंग गेन है ये भी, ठीक है। कौन चैप्टर? चैप्टर 14 जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ट्रांजिस्टर एज एन एम्पलीफायर इसे पढ़ लेना, ठीक है, ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मार्क गेनिंग चैप्टर है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो चुके हैं। तो बच्चों इस तरीके से आपका चैप्टर जो है 14 में फिनिश हो गया। और ये चैप्टर्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये आपके बोर्ड्स में डायरेक्टली पूछे जाएंगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ आपको ये टॉपिक जो है वो कवर कर लेने हैं। अगर ये टॉपिक आपके कवर हो जाते हैं तो मैं गारंटी ले सकता हूँ कि आप 85-90 प्लस स्कोर कर सकते हो, ठीक है। बट इन टॉपिक्स को, इन 25 टॉपिक्स ये और 25 लगभग 50 टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपको कवर करना है। 50 टॉपिक्स और पर डे भी आप लगभग 3 से 4 टॉपिक भी करोगे ना, सही से रिवाइज करोगे, सोचो सही से रिवाइज करोगे 4 टॉपिक, तो 50 टॉपिक कितने दिन के हैं बताओ, हैं? 4 या 5 टॉपिक 10-12 दिन के होंगे, है ना, 10 टू 12 डेज। तो 10 टू 12 डेज में आप पूरी फिजिक्स कंप्लीट कर सकते हो, according to me and according to syllabus, according to important question, according to smart study. समझ आएगा नहीं? तो आपको ये सारे टॉपिक्स मैं जो फर्स्ट वीडियो उसको भी उसकी लिंक जो है प्रोवाइड करवा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहां जाकर वो भी देख लीजिएगा। फर्स्ट चैप्टर से सिक्स तक वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दे रखे हैं। और ये आपके फिजिक्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो हैं कहाँ से, चैप्टर 7 से लेके 14 तक, ठीक है। तो ये 25 टॉपिक्स आपको कवर कर लेने हैं। जिन्होंने लिख लिया वो अच्छी बात है, नहीं लिखा तो स्क्रीनशॉट वगैरह ले लीजिए, ठीक है। बट इन टॉपिक्स को बच्चा लोग जरूर करके जाइएगा, क्योंकि ये आपके बोर्ड्स में मैं बता रहा हूँ डायरेक्टली आपके इनसे क्वेश्चन पुट किए जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो जब अगर डायरेक्टली क्वेश्चन पुटअप किए जा रहे हैं तो फिर ये बात आपका, ये आपका फर्ज बनता है कि इन क्वेश्चन को आप, इन टॉपिक्स को आप एकदम रट के चले जाओ, ठीक है। बाकी वन मार्कर क्वेश्चन की बात की तो अगर आप इनकी थ्योरेटिकल भी सही से पढ़ दोगे ना तो आपके वन मार्कर और शॉर्ट भी इसमें कवर हो जाएगा, न्यूमेरिकल्स भी कवर हो जाएगा। बाकी जो इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस भी होंगे ना, न्यूमेरिकल होंगे ना, वो मैं, वो भी मैं आपको प्रोवाइड जल्दी करवा दूंगा। और जो टेंथ ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं उनके लिए भी मैं साइंस और मैथ की बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल लेकर आ रहा हूँ, चैप्टर वाइज वन शॉर्ट भी लेकर आ रहा हूँ, तो वो जाकर आप जरूर देखिए हमारे चैनल पे। चलिए, तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि हमारे जितने भी वीडियोस के नोटिफिकेशन है वो आप तक टाइम टू टाइम पहुंचते रहें, ठीक है। और मेहनत लगी रही है, मेहनत में एकदम जुट जाइए कि इस बार फोड़ना ही फोड़ना है आपको 90 प्लस, क्योंकि बेटा जो मेहनत करते हैं ना, मैं बता रहा हूँ, अगर मेहनत आपने 2 महीने मेहनत अगर जान तोड़ मेहनत कर ली ना, आपकी पूरी लाइफ टाइम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, ये मार्क्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका रोल प्ले करेंगे। समझ आएगी नहीं? चलिए, थैंक यू सो मच बेटा आप सभी को, मिलते हैं अगली वीडियो में। तो ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट, और हाँ मैं फिजिक्स का मैंने बहुत मेन जो चैप्टर वाइज जो क्वेश्चन है ना उनका रिवाइज भी करवाते चल रहा हूँ, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। टेंथ ट्वेल्थ वालों को मैंने बता दिया कि साइंस एंड मैथ मैं दोनों पढ़ा रहा हूँ और class 12 को आपको फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ, तो वहाँ जाकर आप मेरे चैनल पर जाकर सारी वीडियोस को सही से देखिए और जो भी मटेरियल आपको मिल रहा है वो आपके बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इंपॉर्टेंट है और आपको लगता है और मैं बता रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट है तो आप वो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच बेटा सभी आप सभी को।